शनिवार को आतंकी संगिठन जैशे मुहम्मद की सरगना मसूद अजहर को जोर का जटका लगा भारतिय सुरक्षा बलने मसूद के पुलवामा आतंकी हमले के मास्टर माइंड और करीबी मुहम्मद इसमाइल अलवी उर्फ लंबू को एक इंकाउंटर में धेर कर दिया लंबू आईडी यानि के इंप्रोवाइज्ट एक्स्प्लोसिव डिवाइस बनाने का एक्सपोर्ट था भारतिय जाच एजेंसियों के मुताबिक 14 परवरी 2019 को पुलवामा में CRPF के काफिले पर हुए आतंकी हमले में शामिल तार में लंबू ने ही आईडी फिट किया था मुहमद इसमाइल उर्फ लंबू के मारे जाने का सीधा सा मतलब है कि भारतिय सुरक्षा बल ने कश्मीर में मसूत के आतंकी नेट्वर्क की कमर तोड़कर रख दी है पुल्वामा हमले का मास्टर माइंड धेर मारा गया पुल्वामा हमले का गुनेहगार जैश सर्गना मसूत अजहर का रिष्टिदार मुढधिड में धेर जैश कमांडर लंबू मारा गया शनिवार सुबह भारती सुरक्षा बल ने कश्मीर के तुराल इलाके में बड़ी काम्याबी हासिल की भारती सुरक्षाबल ने जैश सर्गना, मसूद अजहर के धरीबी रिष्टेदार और दक्षन कश्मीर में सक्रिय, आतंकी महंद इसमाईल अलवी और फलंबू को एक एनकाउन्टर में मार किराया मुहम्मद इसमाइल अलवी और लंबू आतंकी संगठन जैशे मुहम्मद से तालुक रखता था और IED यानि इंप्रोवाइज एक्स्प्लोजिव डिवाइज बनाने का एक्सपर्ट था सुरक्षाबल ने इस एनकाउंटर के दोरान लंबू के एक साथी को भी धेर कर दिया मारे गए आतंकीों के पास से AK-47 और M-4 राइफल भी बरामद हुई है लंबू जो है इसका अतनान भी बोलते हैं सेफुला बोलते हैं च्का आपिज से के क्रिस् cartridge कर रहा है बहुत सारे इंसिजिंथ में इंवाल ला। है मैं इसका इसथी पाता में चाहूंगा कि जनवडी 2017 में सकारगा सेक्टर से कश्मिर भेली में uma Marx का था और तब तो यह सौट क्रिस काश्मिर में काफी अक्रीव रहा बहुत पारे इंसिजेंट मी इनवल रहा है अभी तक इसे खलाब 14 एफायर केस्ट डर्ज है सबसे बड़ा एटेक जो पुल्वामा के टेक है 14 सब्सक्राइब दोजा उनीस पोगा था ये उसमें से एक एक एकुज है मेन एकुज बेसिकली है पुल्वामा एटेक में टोटल 19 एकुज है जिसमें से साथ टेरोिस्ट अभी तक मारे जा चुके है से फुला अधनान या छोटो जो लंबू जो है आज मारा गया है उप्या एजेंसियों को ये जानकारी मिली थी कि पुल्वामा के त्राल के नाग बेरान तारसर के जंगल में कुछ आतंकी छिपे हैं जानकारी मिलने के बाद सुरक्षा बलो ने इलाके को घेर लिया इतना ही नहीं आतंकियों को घेरने के बाद सुरक्षा बलों ने उन्हें आत्म समर्पन करने का मौका भी दिया लेकिन जवाब में आतंकी लंबू और उसके साथियों ने सुरक्षा बल पर खुली बारी शुरू कर दी जवावी कारवाई में सुरक्षाबल ने लंबू और उसके एक और साथी को मार गिराया आईजी विजे कुमार के मताबिक मुहमत इसमाईल अलवी और लंबू को उसके साथी फौजी भाई भी बुलाते थे कश्मीर पुलिस के मताबिक जैश सरगना मसूद अजर का ये रिष्टेदार कश्मीर में कई आतंकी वारदात में शामिल रहा है सुरक्षाबल एक लंबे वक्त से आतंकी लंबू की तलाश बेहद शिद्दत के साथ कर रहे थी दिसम्बर 2019 में लंबू सुरक्षाबल के साथ को ये एक मुड़ बेड में बच निकला था 28 मई 2021 को लंबू ने पुलवामा पार्टू को अन्जाम देने की कोशिश की थी सुरक्षाबल ने वक्त रहते ये साज़िश नाकाम कर दी थी लेकि आइडी एक्सपर्ट ये हम लोगों के लिए बहुत ठेट रहा है लास्ट ये पुलवाम जेक के हम लोगे कार को डिटके जो आइडी लेडेन कार था जिसको बात में हम लोगों डिट्राइग कर दिये उसमें फोजी भाई अबदुल्रहमाओर और लंबू दोनों का हाथ था दोनों आइडी एक्सपर्ट था डिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ है लास्ट येर स्वरी लास्ट मत जिसमें हमारे एक एस्प्यों फ्याज तो मारा और उसके वाइप को उसके बेटी को सत्ताय से जमरी को उसमें लंबू का मैंने उसी टेम मोहाचा मोके से कहा था जैस कहा था लंबू के सारे पर इसको मारा गया था इसमें मैंने क्यूज रहा है और इसके मारे जाने से साथ कश्मीर नहीं नहीं बलकि पूरे कश्मीर में आइडी का जो एक जवर्दा स्थेट बना रहा है ये मुहम्मद इसमाइल और्फ लंबू ने 14 फरवरी 2019 को पुलवामा में CRPF के काफिले पर हुए आतंग की हमले में शामिल कार में ID फिट किया था जैश सरगनाग गारी मुफ्ती यासीर के मारे जाने के बाद लंबू को कश्मीर में जैश की कमान सौपी गई थी मुहम्मद इसमाइल और्फ लंबू जन्वरी 2017 में कश्मीर में दाखिल हुआ था लंबू पुलवामा के तराल इलाके में काफिल लंबे वक्त से सक्रीज था मुहम्मद इसमाइल अलवी साड़े छै फिट का था इसलिए उसके साथ ही उसे लंबू कहते थी जैश सरगना मसूद अजर ने लंबू को कश्मीर में जैश के नेटवर को मजबूत करने के लिए भेजा था इसके अलावा लंबू को नए लड़कों की भरती और उन्हें आईडी बनाने की ट्रेनिंग देने का काम भी सौपा गया था इतना ही नहीं लंबू पर कश्मीर के युवाओं का प्रेन वाश करके उन्हें आत्म घाती हमलावर बनाने का जिम्मा भी था लंबू अफगानिस्तान में तालिबान के साथ अमेरिकी फौच के खलाफ जंग भी लड़ चुका है यह एक अच्छी डिजाइन है यहां से ललकों को ले जाओ वहाँ पर ट्रेन करो उसके बाद में उनको टेर्रिस बना करके भेज़ दो यह सारे बच्चे तक्रिबंद चालिस अभी फिगर बताएंगे आपको आईजीपी साथ कई बच्चे उस टाइम पर यूथ हमारे यहां से उधर गए उनको प्रॉपर सर्टिफिकेट दिया गया पर वीजा के लिए पढ़ने के लिहाँ से गया थे बाद उनको टेर्रिस बना करके यहां भेज दिया गया कई लड़के उसमें से न्यूटलाइज हो चुके हैं और मुझे यकीन है कि जो यूथ वहाँ से वापस सीधी तरीके से वापस आ जाएगा उसको वेलकम है जो हत्यार लेकर के आएगा उसको हमें न्यूटलाइज करना ही करना है भारती खुफिया एजनसियों के मताबिक मुझे इसमाईल और्फ लंबू का मारा जाना जैश के सरगना मसूद अजहर के लिए एक बड़ा जटका थाबित होगा दरसर मुहमद इसमाईल आतंक संगठन जैश मुहमद के सरगना मौलाना मसूद अजहर का करीबी रिष्टदार था और 14 फरवरी 2019 को सीर पिएफ के काफिले पर हुए आतंकी हमले में भी शामिल था पुलवामा आतंकी हमले में सीर पिएफ के 40 जवान शहीद हो गएते इस हमले के साज़िश मसूद अजहर के इशारे पर रची दे थी भारती खुप्या एजेंसियों के मताबिक दक्षनी कश्मीर में लंबो के इशारे पर ही इन आतंकी हमलों को अंजाम दिया जाता था खासकर आईडी हमलों की आतंकी साज़िश लंबो ही रचता था इस से पहले भारती सुरक्षाबलने मार्च 2019 में मसूद के एक और भतिजे मुहम्मद उमर फारुक को भी मार गिराया था अक्टूबर 2018 में मसूद के एक और भतिजे उसमान हैदर को भी एनकाउंटर में धिर कर दिया गया था नवंबर 2017 में मसूद के भकीजे तलहार राशित को भी कश्मीर में मार गिराया गया था नवंबर 2020 के अंदर ये नमबर तक्रीबन 300 के आसपास आने लगा है आज की तरीक में डीजी पी साथ ने खुद बताया है 200-225 के आसपास ये नमबर है तो कई लोग पूछते ही ये नमबर कब कम होगा ये नमबर धीरे धीरे कम होता जा रहा है शनिवार को त्राल में ही नहीं बलकी जम्मू बंच हाईवे पर भी सुरक्षा बल ने आतंकियों की एक और खौफनाक साज़िश को नाकाम कर दिया दरसल आतंकियों ने जम्मू बंच हाईवे पर राजवरी के बधुनी इलाके में 3 किलो आईडी लगाई थी लेकिन सुरक्षा बलों को आतंकियों की इस खौफनाक प्लैनिंग की भनख लग गई और बं डिस्पोजल स्कुएट ने वक्त रहते ही इस आईडी को निश्क्री कर दिया इस दौरान कुछ देर के लिए हाईवे को बंद कर दिया गया लेकिन आईडी को डिफ्यूज करने के बाद हाईवे को याथायाद के लिए खुल दिया गया इसके अलावा अमरित सर के तरंतारन इलाके में भारत पाकिस्तान सीमा के एक गाउं धेकला में भी B.S.F. की 103 बटालियन ने दो पाकिस्तानी घुसपैटियों को मार गिराया ये दोनों शनिवार देराद पाकिस्तान के तरफ से भारती सीमा में घुसपैट करने की कोशिश कर रहे थे शनिवार को एक नहीं बल्की एक सब्सक्राइब करने के लिए आर्मी को पुलिस को बहुत मौरगबाद देता हूँ इस हंसे इंट आता रहे ऑपरेशन चलता रहे तो ये समय दूर नहीं है जबकि जेश महमद का यहां से सफाय हो जाएगा शनिवार को एक नहीं बल्की एक साथ आतंकियों की तीन साजिशों को नाकाम किया गया और ये भारती सुरक्षा बल के लिए यकिनन एक बड़ी काम्याबी है जिस तरह घाटी में आतंकी साजिशें एक के बाद एक नाकाम की जा रही है और चुन चुन कर सरहत पार से आए आतंकियों को ठेकाने लगाया जा रहा है उसे देखकर भारती सेना के अधिकारियों को उम्मीद है कि वो जल्द ही कश्मीर से अब आतंक और आतंकियों का पूरी तरह से सफाया कर देंगे दिल्ली स्पेशल सेल की काउंटर इंटेलिजेंस यूनिट ने कुख्याद गैंक्स्टर काला जठेडी को गरफतार कर लिया है काला जठेडी के साथ राजिस्थान पुलिस की कस्टडी से भागी लेडी डौन अनुराधा चौधी को भी किया गरफतार स्पेशल सेल ने दोनों शातिर बदमाशों को शुक्रवार को उत्तरप्रदेश के सहरनपूर से गरफतार किया पहलवान सागर धनकर की मौत के बाद से सुर्कियों में आए काला जठेडी को दिल्ली पुलिस काफी शिद्दत से तलाश रही थी काला जठेडी ने सागर हत्यकान के मुख्या आरूपी पहलवान सुचील कुमार को जान से मानी की धंकी दी थी पकड़ा गया दिल्ली का मोस्ट वॉंटेड गैंस्टर काला जठेडी शिकंजी में साथ लाह का इनामी बदमाश लेडी डॉन अनुरादहभी गिरफ्तार गिरफ्त में काला जठेडी और रिवॉल्वर रानी देखिए इस समय दिल्ली अन्सियार का जो सबसे तुख्यात ग्यंगिस्टर काला जठेडी वो काउंटर इंटेलिजेंज यूनिट वे इस्पेदा सेल की वहाँ पर मौझूद है और इसे सारनपूर से गिरफ्तार किया गया है बता दे की साथ लाग रुपे का इनाम जो है वो काला जठेडी के उपर था और इस पेदा सेल के लावा कई राज्यों की पुलिस जो है वो काला जठेडी को गिरफ्तार करी थी जो राजिस्तान की लेडी डॉन है उसके साथ लिविन रिलेशनसिप में जो है काला जठेडी रह रहा था और बता दे की जिस तरह सागर धंकर की हत्या हुई थी उसके बास से नाराज होकर जो नीरज बबानिया गेंग के जो सूटर है उनको कॉंट्रेट किलिंग के लिए जो है वो तारगेट करना का इसका मंशादा देखिए ये लेडी डॉन जो है ये इसके साथ यहाँ पर मुझूद है जो पहले वी राजिस्तान से जिरप्तार हो चुकी है और फिलाल देखिए इस परदा सेल की कस्टेडी में जो है वो इस समय काला जठेडी को रखा गया है काला जठेडी और संदीप दिल्ली का मोस्ट वांटेड गैंग्स्टर दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल की गिरफ्त में खड़े दिल्ली के इसको ख्याद गैंग्स्टर को सहरनपूर से गिरफ्तार किया गया दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के एंकाउंटर इंटेलिजेंस यूनिट ने काला जठेडी को सहरनपूर के आमानत धाबे पर उसकी सहयोगी लेडी डॉन अनुराधा और रिवॉल्वर रानी के साथ गिरफ्तार कर लिया किरफ्तारी के वक्त पुलिस ने दूनों के पास से एक एक पिस्टल भी बरामत की पुलिस की स्पेशल सेल की काउंटर इंटेलिजेंस यूनिट ने एक बड़े ऑपरेशन में वॉन्टेड क्रिमिनल संदीब एलियर्स काला जठेडी और उसकी सहयोगिनी अनदर वॉन्टेड क्रिमिनल अनुराधा जिसको राजस्थान में लेडी डॉन के नाम से भी जाना जाता है इन दोनों को कल सहारनपूर के पास से गिरफ्तार किया है इसके उपर 6 लाग रुपए का क्यूमुलेटिव रिवार्ड गोशित है जो उसकी साथी पकड़ी गई है अनुराधा उसके उपर राजस्थान पुलिस से रिवार्ड गोशित है और ये कारवाही ये ओपरेशन अगर मैं कहूँ तो लगबग 6 महीने का बहुत कंसिस्टेंट ओपरेशन था छे महीने से तमाम राजियों की पुलिस, इस्पेशली डिली पुलिस और डिली पुलिस में स्पेशल सेल और क्राइम ब्रांच की कई सारी यूनिटे इस बदमाश को पकड़ने का लगतार प्रयास कर रही थी इसमें हमें कर कामयाभी मिली दिली के च्छत्रसाल स्टेडियम में पहलवान सागर धन्खड हत्याकान के बाद गैंस्टर काला जठेडी का नाम चर्शा में आया था दरसल पहलवान सुशील कुमार और उसके साथियों ने च्छत्रसाल स्टेडियम में जब सागर की पिटाई की थी तो सागर के साथ उस वक्त सुनू महाल भी मौजूद था सुनू महाल काला जठेडी का रिष्टेदार है और उसकी पिटाई के बाद से ही काला जठेडी और सुशील कुमार में ठन गई थी सूत्रों के मताबिक काला जठेडी ने सुशील कुमार को जान से मारने की धमकी दी थी काला जठेडी राजस्थान के कुख्याद गैंक्स्टर लौरेंस विश्नुई का करीबी है बकॉल दिल्ली पुलिस काला जठेडी को पकड़ने के लिए पुलिस को काफी मशक्कत करनी पड़ी पीशल सिल के मताबिक परवरी 2020 में वरीदाबाद पुलिस के कस्टरी से परार होने के बाद गैंक्सर काला जठेडी उत्तरप्देश, राजस्थान, पंजाब, मुंबई, फिर राजस्थान, फिर पंजाब, मध्यप्रदेश, बिहार और नेपाल में छिपता रहा गिरफतार होने से पहले काला जठेडी लेडी डॉन अनुराधा के साथ उत्तरा खंड में छिपा हुआ था और जैसे ही सहरन पुराया पुलिस में उसे अनुराधा के साथ गिरफतार कर लिया स्पेशल सिल के मताबिक चूंकि काला जठेडी के रिष्टे राजस्तान में एक एंकाउंटर में आंस से छे साल पहले मारे गए आनन्द पाल के गैंग से भी थे लिहाजा वो और लॉरेंस विश्णुई के गुर्गे काला जठेडी को फरार होने के वक्त मदद करते रहे पेशल सिल के मताबिक सागर पहलवान हत्याकान से नाराज होकर काला के निशाने पर सुशिल कुमार और नीरज बवानिया के गैंग मिंबर थे लिहाजा काला की नाराज़गी से डरे पहलवान सुशिल कुमार ने तीन बार काला जठेडी से फोन पर माफी भी मांगी थी और समझहोते की बाद भी कही थी जिस तरश से च्छत्रसाल स्टेडियम में सागर धंकर पहलवान के हत्यावी थी उससे नाराज होकर काला जठेडी ने पहलवान सुशिल कुमार को धंकी भी दी ती और जानकारी ये भी आ रही है कि उसके बाद एक समझहोते के लिए जो पहलवान सुशिल कुमार है उन्होंने काला जठेडी से माफी भी मांगी थी उस पूरे एंगल पे भी लगातार अब जो इस पैदा सेल की काउंटर इंटेलिजन्स यूनिट है वो काला जठेडी से प पूच्टाच में भी गैंक्स्टर लॉरेंस बिशन्स बिशन्स नोई ने काला जठेडी के बारे में कुछ नहीं बताया उसके बाद स्पेशल सेल ने एक जाल बिछाया लॉरेंस बिशन्स की 20 दिन की कस्टरडी खत्म होने के बाद उसे तिहार जेल में शिफ्ट कर दिया पूचाया यह स्पेशल सेल के ऑपरेशन का एक एहम हिस्सा था फोन मिलने के बाद विशन्स ने काला जठेडी से बात की एक महिने तक बिश्णोई के फून कॉल्स पर नजर रखने के बाद काला जठेडी को गिरफतार कर लिया गया दिल्ली में 15 मुकर्मों में ये वांशित चल रहा था दिल्ली से बाहर चार स्टेट्स में 25 के आसपास केसेज हैं मर्डर, एक्स्टॉर्शन, लैंड ग्रैब और डेकॉर्टी के जिनकी हमें कन्फर्म जानकारी है तो ये तो हो गया इसकी वारदातों का सिलसला इससे पहले ये जब पकड़ा गया था 2012 में तब इसके उपर उस समय 34 मुकर्मे थे 2020 में ये भागा उसके बाद से अब तक 15 केसेज है 15 रेजिस्टर्ड एफाई आर्स है गैंग मेंबर्स की जहां तक बात करें तो शूटर्स इस गैंग के पास बहुत सारे है जैसे आपको पता है इसमें लॉरेंस विश्नुई है जो पंजाब और हर्याना देखता है इसमें सूबे गुर्जर है हर्याना का आननपाल जिसकी अनुराधा के साथ असोसियेशन था तो आननपाल का भी राजस्थान के बड़े एडिया में एक टेंपे वर्चस हुआ करता था तो ये सारों का जो क्रिमनल अलाइंस है प्लस इनके पास जो बाहर लोग बैठे हुए है जिनके बारे में आप कई बार पढ़ चुके हैं गोल्डी वरार है काली राना है काला जठेडी और लारेंस विस्नोई दोनों ने ही एक गजोड के तहट एक बहुत बड़ा नेटवर्क तयार किया था इसपेदा सेल के सरकारी कागजों में बात दर्ज है कि 600 से ज़्यादा गेंग्स्टर जो है इन दोनों गेंग मेंबर के दिल्ली एंसियार और अलग लग जगे पर फैले हुए है सोसल मीडिया से लारेंस विस्नोई और काला जठेडी हायर करते दें गेंग्स्टरों को और उसके बाद उन्हें अलग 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 तास्क दिया जाता था बता दे कि इसी न्यू फ्रेंट्स कालोनी के काउंटर इंटेलियंस के दफ्तर में काला जठेडी को रखा गया है उससे वीडियो कांफरेंसी के जरिए पेश के जाएगा और जिस तरह से काला जठेडी की गरपतारी हुई है उसके बाद दिल्ली एंसियार और अलग अलग राज्यों में काला जठेडी के निशाने पर कौन-कौन से लोग थे किस तरह का इनका पूरा आगे की प्लानिंग थी वो तमाम चीजों का भी खुलासा होगा आईए अब आपको इस शातीर गैंस्टर के काले कार नामों का कच्चा चिठा दिखाते हैं स्पेशल सिल के मताबिक संदीब उर्फ काला जठेडी हरियाना के सोनी पत का रहने वाला है पिछले दस महिने में काला जठेडी गैंग ने दिल्ली, हरियाना, पंजाब और राजस्तान में 25 हक्तियाओं को अंजाम दिया और इस बीच एक एम खबर आपको बता दिए